नमस्कार, आप देख रहे हैं NewsChakra, मैं Abhisar Sharma. वो नहीं चाहते कि तू खबर की तह तक पहुँच, क्योंकि खबरों की इन्हीं गहराइयों में छिपा है राजनीति का असली खेल। NewsChakra, खबर की गहराइयों को टटोलता। सिर्फ 24 घंटे का वक्त रह गया है दोस्तों Arvind Kejriwal के इस्तीफे को लेकर, और कल अपने समर्थकों के सामने, दिल्ली की जनता के सामने उन्होंने इस ऐलान के साथ दिल्ली ही नहीं बल्कि आस पड़ोस के राज्यों की राजनीति को गर्मा दिया है। भारतीय जनता पार्टी को समझ नहीं आ रहा है कि वो क्या कहे, वो जो कह रही है वो बैकफायर भी कर सकता है। मगर Arvind Kejriwal ने यह दिखा दिया है कि भारतीय जनता पार्टी की दमनकारी नीतियों से कैसे लड़ा जाता है। वो भारतीय जनता पार्टी जो साम दाम दंड भेद से विपक्ष पर निशाना साधती है, वो भारतीय जनता पार्टी जो ब्लैकमेल की राजनीति का इस्तेमाल करती है, वो भारतीय जनता पार्टी जो डर की राजनीति का इस्तेमाल करती है। अरविंद ने स्पष्ट कर दिया है कि मैं अपनी ईमानदारी के दम पर आगे बढ़ूँगा। और कल जब उन्होंने ऐलान किया, यानी कि रविवार को जब उन्होंने इस बात का ऐलान किया, तो उनके समर्थक शॉक थे। मगर राजनीतिक गलियारों में कई लोग इसे मास्टर स्ट्रोक भी मान रहे हैं। और वो क्यों मान रहे हैं मैं आपको बताता हूं, क्योंकि आप भी जानते हैं दोस्तों कि ईडी के मामले में बेल मिलना नामुमकिन सा है। और यहां पर Arvind Kejriwal को न सिर्फ ईडी बल्कि CBI वाले मामले में भी बेल मिल गई है। Arvind Kejriwal ये लगातार बता रहे हैं कि जिन लोगों की गवाही के आधार पर उन्हें गिरफ्तार किया गया था, आज की तारीख में वो भारतीय जनता पार्टी की गोद में बैठे हैं। सबसे बड़ी बात जो Arvind Kejriwal के पक्ष में जाती दिख रही है वो है Supreme court का वो फैसला दोस्तों, जिसमें कहा गया था कि अगर कोई व्यक्ति ईडी के कब्जे में है और अगर वो कोई गवाही देता है तो उस गवाही को सबूत नहीं माना जा सकता। यानी कि Arvind Kejriwal की गिरफ्तारी, manish sisodia की गिरफ्तारी, बीआरएस की के कविता की गिरफ्तारी, इसकी जमीन पूरी तरह से धराशायी हो गई है दोस्तों। अगर सबसे पहले मैं आपको बतलाना चाहूँगा कि Arvind Kejriwal ने किस तरह से इस बात का ऐलान अपने समर्थकों के सामने किया। सुनिए अरविंद ने क्या कहा।
कोर्ट ने हमें बेल दे दी, अभी बेल तक ही दे सकता था। अब ये केस चलेगा। मैंने वकीलों से पूछा, मैंने कहा मेरा दिल कहता है कि जब तक ये मैं कोर्ट से बरी होके ना आ जाऊँ तब तक मैं सीएम की कुर्सी पे नहीं बैठूँगा। उन्होंने कहा जी ये 10 साल चलेगा केस, कोई कह रहा है 15 साल चलेगा केस, कोई कह रहा है 20 साल चलेगा केस। तो केस ये अभी लंबा चलेगा। आज कोर्ट जितना कर सकता था कोर्ट ने हमारे पक्ष में निर्णय लिया है, हमें बेल दे दी उन्होंने, ऐसे कानून में जिसमें बेल मिलनी नामुमकिन होती है, उन्होंने बेल दे दी। आज मैं आपकी अदालत में आया हूँ।
जनता की अदालत में आया हूं। आपसे पूछने के लिए आया हूं, क्या आप Kejriwal को ईमानदार मानते हो कि गुनाहगार मानते हो? मैं दिल्ली की जनता से पूछना चाहता हूं, मैं देश की जनता से पूछना चाहता हूं कि क्या Kejriwal ईमानदार है कि गुनाहगार है? दोस्तों, दो दिन के बाद, आज से दो दिन के बाद मैं सीएम की कुर्सी से इस्तीफा देने जा रहा हूं। और मैं तब तक सीएम की कुर्सी पे नहीं बैठूंगा जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे। मैं जनता के बीच में जाऊंगा, गली गली में जाऊंगा, घर घर में जाऊंगा, और जब तक जनता अपना फैसला ना सुना दे कि Kejriwal ईमानदार है, तब तक मैं सीएम की कुर्सी के ऊपर नहीं बैठूंगा।
और अरविंद के इस ऐलान के बाद भारतीय जनता पार्टी भी हरकत में आ गई है और उनकी पार्टी भी हरकत में आ गई है। पार्टी लगातार उग्र बनी हुई है। और न सिर्फ Arvind Kejriwal, दोस्तों मैं आपको बतलाना चाहूंगा कि manish sisodia ने भी कह दिया है कि वो अपने पद से इस्तीफा दे देंगे, यानी कि बात स्पष्ट है कि ना Arvind Kejriwal ना manish sisodia अब दिल्ली के अगले मुख्यमंत्री होंगे। इस बात को लेकर भी सुगबुगाहट थी कि क्या चुनाव जल्द कराए जाएंगे। इस बात का ऐलान Arvind Kejriwal कर चुके हैं। उनका क्या बयान है दोस्तों आपके स्क्रीन पर। फरवरी में दिल्ली के चुनाव हैं। आज इस मंच से यह मांग करता हूं कि यह चुनाव नवंबर में महाराष्ट्र के साथ कराए जाएं। मैं आपको बतलाना चाहूंगा दोस्तों कि महाराष्ट्र में भारतीय जनता पार्टी की हालत कमजोर है और अगर ऐसा हो जाता है जिसकी गुंजाइश नहीं है दोस्तों, और मैं आपको बतलाना चाहता हूं क्यों, क्योंकि आप जानते हैं कि चुनाव आयोग पूरी तरह से भारतीय जनता पार्टी के कहे पर अक्सर काम करती हुई दिखाई देती है, कम से कम ऐसा आरोप है। Arvind Kejriwal ने स्पष्ट कर दिया है कि चुनाव नवंबर में कराए जाएं महाराष्ट्र के साथ, और अभी से उन्होंने अपने चुनावी पंच की घोषणा कर दी है। सुनिए वो क्या कह रहे हैं।
दिल्ली में सरकारी स्कूल थे, गरीबों के बच्चे सरकारी स्कूल में पढ़ने जाया करते थे। सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब थी। उन गरीबों के बच्चों को पिछले 10 साल के अंदर 18 लाख बच्चों को हमने सरकारी स्कूल अच्छे बना के भविष्य दिया है। दिल्ली के अंदर हर सरकारी अस्पताल को शानदार बनाया, गली गली में मोहल्ला क्लिनिक खोला। आज दिल्ली की महिलाएं जब बस में सफर करती हैं उनकी टिकट नहीं लगती। कहां से आया पैसा? क्यों? क्योंकि हम ईमानदार। ये हमारी ईमानदारी से डरते हैं। ये बिजली फ्री नहीं कर सकते। क्यों? ये स्कूल ठीक नहीं कर सकते, अस्पताल ठीक नहीं कर सकते, ये फ्री इलाज नहीं दे सकते, ये बिजली फ्री नहीं कर सकते, ये 24 घंटे बिजली नहीं कर सकते। क्यों? आज इन्होंने ईडी छोड़ दी, इनकम टैक्स छोड़ दिया, दिल्ली पुलिस छोड़ दी, इतने केस कर दिए हमारे ऊपर, और हम डट के खड़े हैं इनके खिलाफ, इनका मुकाबला कर रहे हैं क्योंकि हम ईमानदार।
सबसे बड़ी बात, manish sisodia ने भी इस बात का ऐलान कर दिया है कि वो भी अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं। उनका बयान, मैं भी मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal जी के साथ जनता की अदालत में जाऊंगा और जब चुनाव में जनता मेरी ईमानदारी पर मोहर लगाएगी तभी मैं उप मुख्यमंत्री, शिक्षा मंत्री की कुर्सी पर बैठूंगा। अब भारतीय जनता पार्टी इसे ड्रामा बता रही है। यह कह रही है कि जो व्यक्ति शीश महल में रह रहा था उसे क्या अधिकार है ईमानदारी की बात करने का। मगर आम आदमी पार्टी उग्र है दोस्तों। भाजपा की तरफ से प्रेस कॉन्फ्रेंस में सुधांशु त्रिवेदी ने सजायाफ्ता शब्द का इस्तेमाल कर दिया था। आम आदमी पार्टी ने इस पर करारा प्रहार किया है। सुनिए कल क्या हुआ था।
इसके द्वारा एक सजाए याफ्ता मुख्यमंत्री ने एक सजाए याफ्ता मुख्यमंत्री ने।
तमाम आरोपों के बावजूद, कीचड़ उछालने के बावजूद एक चीज भी अब तक अदालत के अंदर साबित नहीं हुई, एक आरोप भी। मैं बहुत गंभीरता से ऐतराज दर्ज करता हूं। सुधांशु त्रिवेदी पढ़े लिखे व्यक्ति हैं, सजा याफ्ता शब्द का इस्तेमाल उन्होंने जो Arvind Kejriwal जी के लिए किया है उसका मैं घोर ऐतराज करता हूं। उनको इतनी समझ कानून की होनी चाहिए, इतने पढ़े लिखे वो होने चाहिए। वो एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट हैं। सजा याफ्ता का मतलब कन्विक्टेड होता है। Arvind Kejriwal की ट्रायल भी अभी तक शुरू नहीं हुई, आपने सजा याफ्ता डिक्लेयर कर दिया। इलाज कराएं सुधांशु त्रिवेदी अपना, वरना इलाज हम करना जानते हैं। उनको मैं चेतावनी दे रहा हूं, अपनी जुबान संभाल के बात करा करें।
आपको यह समझना पड़ेगा दोस्तों कि जिस तरह से केजरीवाल आज की तारीख में भाजपा से मुकाबला कर रहे हैं वो एक नजीर साबित हो सकती है पूरे विपक्ष के लिए। क्योंकि देखिए, कहने को आम आदमी पार्टी और कांग्रेस में मतभेद हैं, चाहे दिल्ली हो चाहे हरियाणा हो। हरियाणा में दोनों में सीटों का बंटवारा नहीं हो सका और इसका असर कहीं ना कहीं गुजरात पर भी पड़ सकता है। मगर दोनों को समझना पड़ेगा कि BJP एक ही अंदाज में कांग्रेस पर भी निशाना साध रही है और आम आदमी पार्टी पर भी निशाना साध रही है। अलग-अलग अनर्गल केसेस में विपक्ष को फंसाओ, प्रचार चलाओ, अपने गोदी मीडिया के जरिए बदनाम करो, लगातार करो, बार-बार करो, मगर असली कहानी जनता तक ना पहुंचे। क्योंकि Arvind Kejriwal के मामले में जैसा कि आप जानते हैं, मागुंटा रेड्डी, मागुंटा रेड्डी जो कि वाईएसआर कांग्रेस में हुआ करते थे, उनके बेटे राघव रेड्डी को गिरफ्तार किया जाता है। राघव रेड्डी जैसे ही बयान पलटते हैं उनकी रिहाई हो जाती है और न सिर्फ उनकी रिहाई होती है, उनके पिता वाईएसआर कांग्रेस छोड़कर तेलुगु देशम पार्टी में शामिल हो जाते हैं, यानी कि भाजपा के मोर्चे में चले जाते हैं। और राघव रेड्डी के बयान के आधार पर Arvind Kejriwal को गिरफ्तार किया जाता है। खेला सारा वही है दोस्तों, ब्लैकमेल करो, दबाव बनाओ, अपनी पार्टी में शामिल कर लो और उन बयानों के आधार पर विपक्ष के नेताओं को गिरफ्तार करो। Arvind Kejriwal ही नहीं, विपक्ष के कई नेता अब बतला रहे हैं कि भाजपा से कैसे लड़ा जाएगा। और आपके सामने कुछ चेहरे हैं दोस्तों। Arvind Kejriwal के अलावा हेमंत सोरेन, इनकी भी बेल पर रिहाई हो गई है। बहुत ही गंभीर मामले में इन्हें भी जेल में डाल दिया गया था, मगर इनकी भी बेल में रिहाई हो गई है। और हेमंत सोरेन मामले में भी भारतीय जनता पार्टी किस तरह की राजनीति कर रही थी वो आपने देखा। आपने देखा कि हेमंत सोरेन जब जेल गए तो उन्होंने अपनी जगह पर इस व्यक्ति चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया। उसके बाद जैसे हेमंत सोरेन रिहा होते हैं, चंपई सोरेन को हटाकर खुद हेमंत सोरेन मुख्यमंत्री बन जाते हैं। भाजपा को मौका दिखाई देता है, वो चंपई सोरेन को टटोलते हैं। पहले यह कोशिश की जाती है कि चंपई सोरेन की एक आदिवासियों की पार्टी खड़ी की जाए भाजपा की मदद से, ताकि चुनावों में भाजपा को फायदा हो, मगर ऐसा हुआ नहीं दोस्तों। नतीजा आज की तारीख में चंपई सोरेन जो है वो भाजपा में है, जबकि आप जानते हैं JMM ने चंपई सोरेन को मुख्यमंत्री बनाया था। यानी कि इस मामले में भी साफ तौर पर दिखाई देता है कि साम दाम दंड भेद से विपक्ष पर निशाना साधा जाए, झूठे केसेस में फंसाया जाए, बदनाम किया जाए, और जब अदालत बेल पर रिहा कर दे तब राजनीति के जरिए पार्टी को तोड़ने का प्रयास किया जाए। यही कोशिश आम आदमी पार्टी में की गई, यही कोशिश एनसीपी और शिवसेना में की गई। शिवसेना और एनसीपी में जांच एजेंसीज का डर दिखाकर पार्टियाँ टूट गईं और आज की तारीख में एकनाथ शिंदे महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री हैं। तो कहने का अर्थ साफ है दोस्तों कि Arvind Kejriwal ने कहीं ना कहीं यह प्रमाणित किया है, राहुल गांधी ने साबित किया है कि भाजपा से कैसे मुकाबला किया जाए, क्योंकि अगर आप डर जाएँगे तो आप मुकाबला नहीं कर पाएँगे। यही बात आदित्य ठाकरे कर रहे हैं। उन्होंने कहा है कि Arvind Kejriwal एक निडर आदमी हैं। सुनिए क्या कह रहे हैं आदित्य ठाकरे।
केंद्रीय एजेंसीज तो BJP के ही ऑफिस से चलती है और अगर आप देखें तो जो Arvind Kejriwal साहब है, निडर है, एक निडर लीडर है और वही बिना डरते हुए आज लड़ते हैं, संविधान के लिए लड़ रहे हैं, देश के हित के लिए लड़ रहे हैं। वैसे ही सिसोदिया जी है, हमारे यहाँ सूरज चौहान अभी भी अंदर है, लेकिन उस, वो भी लड़ रहे हैं। अनिल देशमुख जी हो, संजय राउत जी हो, जो जो लड़ रहे हैं देश के लिए, वो बिना डरे हुए दिखा रहे कि उनकी भी जो सीना है वो भी काफी मजबूत है।
मगर बड़ा सवाल ये, Arvind Kejriwal जो अपने पद से इस्तीफा दे रहे हैं, क्या आम आदमी पार्टी को इसका फायदा होगा? यह इस बात पर निर्भर करता है कि आम आदमी पार्टी अपनी राजनीति कैसे खेलती है, क्योंकि कहीं ना कहीं उसे जनता तक यह संदेश पहुंचाना पड़ेगा कि किस तरह से बदनाम करने के लिए झूठे केसेस में हमें फंसाया गया।
उसे बतलाना पड़ेगा कि जिन मामलों में Arvind Kejriwal को बेल मिली है या manish sisodia को बेल मिली है, वहाँ पर बेल नामुमकिन होती है। उसे बतलाना पड़ेगा कि जब Supreme court ने Arvind Kejriwal को बेल दी थी तो जस्टिस भूया ने तल्ख तेवरों में CBI पर सवाल उठाए थे। उसे पिंजरे में बंद तोता बताया था। याद कीजिएगा दोस्तों, आज से 11-12 साल पहले कांग्रेस के कार्यकाल में CBI को पिंजरा बंद तोता बताया गया था। 12 साल बाद कुछ नहीं बदला है। हालात अब बद से बदतर हो गए हैं। उल्टा ईडी, इनकम टैक्स, CBI वो भारतीय जनता पार्टी के प्रवक्ता के तौर पर काम करते हैं। Arvind Kejriwal और आम आदमी पार्टी को मुद्दों पर बने रहने के साथ साथ जनता तक यह संदेश देना पड़ेगा कि किस तरह से विपक्ष के नेताओं को झूठे केसेस में फंसाया जाता है, क्योंकि जो संदेश दिल्ली में जाएगा वो पूरे देश तक पहुँचने वाला है। महाराष्ट्र की जनता देख चुकी है। महाराष्ट्र ने देखा किस तरह से शिवसेना को दो फाड़ किया गया, एनसीपी को दो फाड़ किया गया और हमने उसका परिणाम लोकसभा चुनावों में देखा। आम आदमी पार्टी मुद्दों पर सवार होकर अपना वार कर रही है। पार्टी के प्रवक्ता कहते हैं कि भाई चुनावों का ऐलान कब होगा ये तो चुनाव आयोग फैसला करेगा, मगर हम मुद्दों पर जमीन पर उतरेंगे। सुनिए क्या कह रहे हैं पार्टी के प्रवक्ता।
देखिए, अभी दिल्ली की सरकार कितने दिन चलेगी ये तो इस बात पर डिपेंड करेगा कि चुनाव की घोषणा कब होती है, चुनाव किस तारीख को होंगे, ये तो चुनाव आयोग बताएगा। लेकिन दिल्ली की सरकार एक दिन चले, एक हफ्ते चले, एक महीने चले चुनाव तक, आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली की जनता के लिए काम करती रहेगी। आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली के लोगों को 24 घंटे बिजली देती रहेगी। आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली के बच्चों को अच्छी शिक्षा देती रहेगी। आम आदमी पार्टी की सरकार दिल्ली के लोगों को मोहल्ला क्लिनिक में, अस्पतालों में अच्छा इलाज देती रहेगी, बुजुर्गों को फ्री तीर्थ यात्रा करवाती रहेगी और महिलाओं को फ्री बस यात्रा करवाती रहेगी।
इस बीच भारतीय जनता पार्टी ने कह दिया है कि Arvind Kejriwal moral high ground नहीं ले सकते, इस मामले में खुद को शहीद नहीं बता सकते, क्योंकि उन्हें दिल्ली की जनता को बताना पड़ेगा कि वो शीश महल में कैसे रह रहे हैं। पार्टी के नेता और दिल्ली BJP के अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा क्या कह रहे हैं, आइए सुनिए।
दिल्ली सरकार का कोई विभाग Arvind Kejriwal आपने नहीं छोड़ा जिसमें आपने भ्रष्टाचार ना किया हो। और बात करें इस्तीफे की, आठ लाख के पर्दे और दो करोड़ के बिस्तर पर सोने वाले Arvind Kejriwal, उस शीश महल को लोग कैसे भूलेंगे जो जनता की गाड़ी कमाई से तुमने बनाया था। हजारों पेड़ रातों रात कटवा दिए थे।
दिल्ली की जनता के बीच जाएँगे तो आपको बताना पड़ेगा कि चार चार लाख का कमोड कैसे होता है।
यही नहीं, पार्टी एक कदम आगे जाकर कहती है कि मुख्यमंत्री Arvind Kejriwal पहले मुख्यमंत्री हैं जिन पर Supreme court ने पाबंदी लगाई है। सुधांशु त्रिवेदी क्या कह रहे हैं कुछ देर बाद, मगर मैं सुधांशु जी को यह याद दिलाना चाहूँगा कि जस्टिस भूया ने कहा था कि मैं समझ नहीं पा रहा हूँ कि Arvind Kejriwal पर आखिर अपने दफ्तर जाने की पाबंदी क्यों है, मगर चूँकि इसका फैसला पहले हो चुका है इसलिए मैं इस पर टिप्पणी नहीं करूँगा। यानी Supreme court भी कहीं ना कहीं इस बात को महसूस कर रहा है कि Arvind Kejriwal पर जो पाबंदी लगाई जा रही है वो सही नहीं है। कम से कम जस्टिस भूया तो इसी बात में विश्वास करते हैं। सुनिए सुधांशु त्रिवेदी ने क्या कहा।
मैं पूछना चाहता हूँ कि आप बाहर आए हैं तो जेल में रह के तो आपने इस्तीफे की बात की नहीं, बाहर आके इस्तीफा देने की बात क्यों हो रही है? और ये 48 घंटे बाद की बात क्या है? देश और दिल्ली की जनता जानना चाहती है 48 घंटे का राज क्या है, ये 48 घंटे में क्या-क्या सेटल करना है, क्योंकि आप देश के पहले मुख्यमंत्री बने हैं जो सर्वोच्च न्यायालय के द्वारा प्रतिबंधित है कि आप कार्यालय नहीं जा सकते, कोई फाइल नहीं साइन कर सकते, जिस मुद्दे में आप आरोपी हैं उस पर बयान नहीं दे सकते। भारत के इतिहास में कोई ऐसा उदाहरण नहीं होगा कि मुख्यमंत्री के ऊपर यह प्रतिबंध हो, उसके बाद भी 48 घंटे किस चीज के लिए चाहिए? सरकारी काम तो कर नहीं सकते। तो कौन सा निजी काम है, कौन सी ऐसी निजी चीज है जिसके लिए आप 48 घंटे की मोहलत मांगने की कोशिश कर रहे हैं? और हम यह भी कहना चाहेंगे, जब केजरीवाल जी ने इस्तीफे की बात की तो हम यह कह सकते हैं कि यह उनके जुर्म का इकबालिया बयान हो गया। यानी आपने मान लिया कि आप पे जो आरोप थे वो इस लायक हैं कि आप पद पे नहीं रह सकते, अर्थात आपके आरोपों की स्वीकारोक्ति है जब आपने त्याग पत्र की बात कही।
तो एक तरह से कहा जा सकता है दोस्तों, मुकाबला करेंगे तो जीतेंगे, अगर मुकाबला ही नहीं करेंगे तो बात आगे नहीं बढ़ पाएगी। विपक्ष की चुनौती बहुत मुश्किल है। जिन जिन राज्यों में भाजपा नहीं है वहाँ पर वो लोग माहौल भड़का रहे हैं। हिमाचल प्रदेश देखिए, कर्नाटक देखिए, देखिए किस तरह से कर्नाटक में एक काल्पनिक डर पैदा किया जा रहा है, एक काल्पनिक गुस्सा सड़कों पर पैदा किया जा रहा है, यह कहते हुए कि गणपति बप्पा का अपमान हुआ, जबकि आप जानते हैं एक राजनीतिक प्रदर्शन में भाजपा जो है वो गणेश जी की मूर्ति लेकर पहुँच जाती है, पुलिस उनसे वो मूर्ति छीनकर उसका विसर्जन करवा देती है, उसे पुलिस वैन में रखती है सुरक्षित, क्योंकि भाजपा का काडर उग्र था, भाजपा का काडर चाहता था कि गणेश जी की मूर्ति जो है उन विवादों में आए। कल्पना कीजिए दोस्तों, अगर गणेश जी की मूर्ति को कोई नुकसान पहुंचता तब क्या होता? क्या भाजपा इसकी जिम्मेदारी लेती? नहीं लेती, मगर वो बवाल करती कि देखिए पुलिस ने किस तरह से गणेश जी की मूर्ति को नुकसान पहुंचाया। यानी कि भाजपा जहां जहां सत्ता में नहीं है वहां माहौल बिगाड़ने की कोशिश की जाती है। हिमाचल प्रदेश में देखिए, मुद्दा एक मस्जिद को लेकर था, मगर अब वो आग पूरे राज्य में फैल रही है। हिंदुत्ववादी संगठन इसे उग्र करने की कोशिश कर रहे हैं। क्या भारतीय जनता पार्टी का इसमें कोई रोल नहीं है? जाहिर सी बात है, जिन जिन राज्यों में भाजपा नहीं है वहां माहौल को बिगाड़ा जाए, बर्बाद किया जाए। और इस चुनौती का सामना विपक्षी राज्य कर रहे हैं। पश्चिम बंगाल की अगर हम बात करें, आरजी कर मेडिकल कॉलेज में ममता बनर्जी इस वक्त झुकी हुई हैं। एक शर्मनाक घटना हुई, मगर मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूं, क्या बिहार में ऐसा कुछ नहीं हुआ? उत्तराखंड में झड़ी लग गई दुष्कर्म और हत्या की, महिलाओं पर अपराध की। उत्तर प्रदेश में भी इसी तरह से एक के बाद एक दुष्कर्म और हत्याओं का मामला सामने आया, मगर गोदी मीडिया उसकी चर्चा नहीं कर रहा है। निशाने पर कौन है? विपक्षी राज्य। और कहीं ना कहीं Arvind Kejriwal और राहुल गांधी यह साबित कर रहे हैं कि भाजपा से कैसे मुकाबला किया जाए। Abhisar Sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।